नमस्कार बहनों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस चैनल पे। तो ये वीडियो आपको पता है किस टॉपिक पे होने वाली है। ये हमारा टॉपिक ये है कि matron के जो 7 जुलाई को पेपर हुए थे, मतलब आज 8 जुलाई है जब आप ये वीडियो देख रहे होगे, 8 9 कभी आप देख रहे हो, तो 7 जुलाई को जो पेपर हुए थे उसका कंप्लीट एनालिसिस मिलेगा आपको। और जो 13 है, जो 13 को पेपर होना है बाकी 2 शिफ्ट में, उनके लिए आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा, ठीक। तो इसके लिए मैं एक बार आपको बता दूं कि क्या कैसे चीज़ें आई थी। तो चलो शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। भाई सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, इसको थोड़ा सा मैं आपके साथ साथ ठीक भी करता रहूँगा, और मैं आपको बताऊं कि कहाँ से क्या क्या क्वेश्चन आए थे। तो एक तो आप ये देखो कि 2 क्वेश्चन थे आपके बुक से, तो आपको बुक ज़रूर पढ़नी है एक तो, ठीक है। एक बार बस मैं ये सारी चीज़ें क्लियर कर दूं। इतने आप अपना अपना कमेंट में आप अपना स्कोर बता सकते हैं कि आप लोगों ने कितना अटेम्प्ट किया है, जिनका भी 7 को पेपर था। एक बार अपना कमेंट में स्कोर बता दो कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। इतने मैं ये चीज़ क्लियर कर दूं, फिर एक बार आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो ये बीच में ये उनके नंबर है जिन्होंने मुझे ये क्वेश्चन भेजे थे। तो बस अब आपको बस 1 मिनट और दीजिए मुझे, 1 मिनट तो मैंने बहुत ज़्यादा बोल दी, बट हाँ बस हो गया, बस ये लास्ट है, इसको करके ख़त्म करते हैं। चलो बस अब शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। तो चलो, तो 2 क्वेश्चन हमारे थे बुक से, ठीक। बुक आपको एक बार देख ले के जाना, जो भी 13 तारीख वाले हैं वो बुक देख के जाना। <laughs> मतलब नई नई बुक नहीं देखनी है आपको ना, पुरानी बुकें देखनी है, जैसे महात्मा गांधी की हो गई, और आपको पुरानी बुकें देख के जाना है क्योंकि नई बुक नहीं आ रही है। एक तो माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ आई थी महात्मा गांधी की, वो बॉर्डर में भी पूछी गई थी ऐसे। और इंडेक्स से क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे हेनले पासपोर्ट इंडेक्स होता है, फ्रीडम इंडेक्स होता है, ऐसे एक बार इंडेक्स देख जाना, ये सब आपका करंट अफेयर में ही आ जाएगा। और करंट अफेयर 2023 के आ रहे हैं, 2024 के मत करना, 2023 के करना करंट अफेयर, ठीक। आपके अर्जुन अवार्ड, पद्म अवार्ड, ये सब 2023 के हैं। नेशनल पैरा गेम्स सब सारे आपके कहाँ हुए थे। फिर आपका आर्टिकल 32 से आया है। आर्टिकल 32 आप सबको पता होगा कि ये रिट होता है, है ना, heart and soul of constitution B R Ambedkar ने इसे कहा था। दिल्ली सल्तनत जरूर पढ़ के जाना क्योंकि दिल्ली सरकार की भर्ती है तो दिल्ली सल्तनत पर थोड़ा ज़्यादा जोर रहता है। करंट अफेयर के आपके 6 से 7 क्वेश्चन आए हैं।
अमेंडमेंट 73, भाई ये जो अमेंडमेंट है ये बिल्कुल ही रैंडम आ गया है, आपको सिर्फ इस एक क्वेश्चन की वजह से अमेंडमेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक सौ, एक सौ दस के आसपास अमेंडमेंट है। अब आप कितने पढ़ोगे, सारे तो याद होंगे नहीं, है ना। और रैंडम वो अगर आप मेन मेन याद कर भी लो, वो फिर कुछ, वो फिर कुछ और पूछ ले, तो ये रहने देना अमेंडमेंट का, इसको क्वेश्चन को आप स्किप करने की ही कोशिश करना। फिर आपका आ जाएगा ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। वेस्ट फ्लोइंग रिवर मेनली दो ही हैं, नर्मदा और तापी, बस उन्हीं दोनों पे ये सवाल पूछता रहता है बार बार, और उन्हीं दोनों को आपको याद करना है। बाकी आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल आया था, ये नागालैंड में मनाते हैं। हम्म, ये अमेंडमेंट 73 आर्टिकल 32 मैंने आपको बता दिया। ये ममलूक वंश की स्थापना किसने करी थी वो बताना है आपको। एक बार दिए दिल्ली, दिल्ली सल्तनत ही है ये भाई, दिल्ली सल्तनत एक बार अच्छे से पढ़ के जाना, क्योंकि दिल्ली सरकार की भर्ती है तो इसलिए वो थोड़ा पूछता है। पॉपुलेशन ये आपका सेंसस से क्वेश्चन है, सेंसस ज़रूर करके जाना, ठीक। एक बार मैं इसको मिटा दूं, सेंसस ज़रूर करके जाना सारे, क्योंकि सेंसस से हर एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं भाई अब तो, तो सेंसस ज़रूर करके जाने हैं आपको। फिर एक एआई से क्वेश्चन था, ये एकदम रैंडम था, इसको भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। प्रेसिडेंट ने अर्जुन अवार्ड किसको दिए थे, ये भी आपको मेन मेन देख लेना। फिर ये नॉर्थ ईस्ट में माउंटेन जो आपके मेघालय में गारो खासी जयंतिया है ना, एक साथ गारो है, फिर खासी है, फिर जयंतिया है, ये तीन आए थे। मानसरोवर ओरिजिन, मानसरोवर रिवर से कौन सी रिवर मतलब ओरिजिन हुई है, तो ये आपकी इंडस थी। और ऐसे वाई I am atheist, ये आपकी भगत सिंह की बुक है। तो ऐसे पुरानी पुरानी बुकें आ रही, नई नई बुकें नहीं आ रही। सलमान रुश्दी की बुक। फिर आपका रिट से क्वेश्चन आए थे, रिट कौन से देश से लिया गया था, ये आप सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन देख सकते हो, ठीक है। और फिर आपके कॉप 28 कहाँ हुए थे, अब तो कॉप 30 भी हो गया है, तो ये तो एकदम ही बहुत पुराना क्वेश्चन था। ट्यूलिप फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में होता है। अब आते हैं भाई रीजनिंग पे, हमने अब तक जीके की बात कर ली, अब रीजनिंग पे आते हैं भाई। तो रीजनिंग के लिए मैं आपके लिए ना कुछ प्लान कर रहा हूँ, Matron और एएस वालों के लिए भी, और जो भी आप dsssb की तैयारी कर रहे हो उन सब के लिए मैं रीजनिंग के ना सेट लाने की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, मतलब कोशिश कर रहा हूँ कि हो जाए जल्दी से जल्दी। तो मैं आपके purely dsssb previous year जो क्वेश्चन है वो मैं आपको सेट करवाऊंगा दस दस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चनों के, और उनको करने की मैं आपको अप्रोच बताऊंगा कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन करने हैं। क्योंकि वार्डर में भी जो बच्चों की दिक्कत थी वो टाइम मैनेजमेंट की थी, Matron में भी बच्चों की दिक्कत टाइम मैनेजमेंट की ही है, क्योंकि रीजनिंग बहुत टाइम खा रही है। तो अगर हम रीजनिंग 25-30 मिनट में कंप्लीट कर लेते हैं अपनी, तो हमारे पास आगे बाकी सब्जेक्ट के लिए बहुत टाइम बचेगा। ठीक है, तो ये आज इसकी पहली वीडियो आ जाएगी, पहली दूसरी वीडियो इसकी आज आ जाएंगी, तो आप तेरह तारीख तक देख लेना, चार पाँच दस वीडियो जितनी आए वो आप देख के जाना, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा उससे। बाकी आपका dsssb में फ्यूचर में भी कोई एग्ज़ाम होगा तो सीरीज़ कंटिन्यू रख, रखना, आपका रीजनिंग का बिल्कुल डर खत्म हो जाएगा और आप पच्चीस से तीस मिनट के अंदर अंदर अपनी रीजनिंग कंप्लीट कर दोगे। <clears throat> अब एक बार देख लेते हैं कि रीजनिंग में आया क्या कहता है। ब्लड रिलेशन से तीन से चार question, sitting arrangement, sitting arrangement भाई वो बहुत लॉन्ग दे देते हैं क्वेश्चन ना, तो पढ़ने में टाइम वेस्ट हो जाता है, तो वो मैं आपको उसकी ट्रिक बताऊंगा कैसे क्या करते हैं। कोडिंग डिकोडिंग और आपका फिगर का एक क्वेश्चन था। रीजनिंग टाइम टेकिंग थी, ये हर बार ही रहती है, बॉर्डर में भी थी और सब में थी, ठीक। जीके में दिल्ली सल्तनत मैंने आपको बता दिया, बुक्स करंट अफेयर वन से रिलेटेड ये सारी चीज़ हो गई। फिर अब मैथ्स की बात करते हैं। मैथ्स में आपका इजी टू मॉडरेट मैथ्स आ रही है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये मेन मेन चैप्टर हैं आपके, profit and loss, C I, percentage. अगर कोई इन तीन चैप्टर को भी अपना बहुत पक्का कर लेता है ना, तो भी आपके मेनली क्वेश्चन हो जाएंगे, क्योंकि जो बाकी क्वेश्चन आते हैं वो भी इन्हीं के कॉन्सेप्ट्स पे आगे पीछे घुमा के आते हैं। इंग्लिश हिंदी बहुत ईजी आ रही है, बस चैलेंज क्या है इंग्लिश हिंदी के लिए आपको वहाँ तक पहुँचना है, आपको वहाँ तक पहुँचना है बस, क्योंकि वो बहुत ईजी आ रही है। ठीक है, वो आप पहुँचोगे कैसे, आप रीजनिंग और मैथ में टाइम बचा के आप वहाँ तक पहुँच पाओगे। तो भाई ये मैंने आपको बता दिया है कि कैसे क्या चीज़ें आ रही हैं। अब मैं आपको बता दूं कि रीजनिंग के आपके सेट शुरू होने वाले हैं, रीजनिंग के आपके सेट शुरू होने वाले हैं, और उन सेट को जो भी बच्चा कर लेगा वो dsssb की रीजनिंग में फोर्टी में से आउट ऑफ थर्टी एट, थर्टी नाइन आराम से स्कोर करेगा, और विद इन ट्वेंटी फाइव से लेके ट्वेंटी सेवन मिनट में उसकी रीजनिंग कंप्लीट हो जाएगी, बिल्कुल। ठीक है, तो वो आज उसका एक दो वीडियो आ जाएंगी, अभी रिकॉर्ड करनी है वो। <clears throat> और अपना कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बता देना कि आप लोगों ने कितना अटेम्प्ट किया है और आपके हिसाब से कितने सही हैं, ये सब बता देना, तो एक अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ matron का सेफ स्कोर कितने के आसपास जा रहा है। तो बहनों ये था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक वगैरह कर लेना। और चैनल को सब्सक्राइब सिर्फ इसलिए करना क्योंकि जो रीजनिंग के सेट आएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ठीक है, चलो तो अब अपना पढ़ाई करो। जय हिंद।